दोस्तों स्वाग। अपका मेरे इस page में मैं आज आपको दिखाने वालों भूद्बत्ति का बिजनस आप किस तरीके से कर सकते हैं। यह चोटा सा बिजनस आप सुरू कर सकते हैं। क्या लगा हुआ है। चोटी सी हमने ड्राइब लगार किये ड्राइब चल लिए इसी ड्राइब से पूरी मशीन ऑपरेट है इसके पीछे एक आधे होड्स पाउर का मोटर लगा हुआ है और मैं इसके रो मटियल की बात करता हूँ तो आप देखें इसके अपर क्या रो मटियल रखा हुआ है यह हम का मील शियुकती होँ आप देखें कि इसमें को कि इतने आसान दिके से पूरा काम हो है शोटी सी फोटेबल मशीन है और इस portable machine को आप घर के कौने पर भी आप लगा सकते हूँ आप देखे में machine को आप तो घुमा के भी दिखा रहा हूँ तो किस तरीके से इसमें ये छोटा सा काम होता और किस तरीके से machine चालू होती है ये stick है इसमें regular बनते वे आ रही है और जो इसमें इस तरह का powder होता अपर इसका raw material रहता इस raw material से ये बनेंगी तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते है कि machine कितने आसानी से चल रही है और क्या क्या का machine करती है तो अगर मैं इसके production की बात करूँ तो दोस्तों आप देख रहे हैं अभी machine को start करें मेरे को मुश्किल से मुश्किल तीस से चालीस सेकिन हो रहे है और तीस से चालीस सेकिन में हमारा कितला सारा माल इसमें हमारा बनी गया है तो यह जो machine है ना दोस्तों market में आपको इस्टांब देखने को नहीं मिलेगी इतनी high-speed machine इन धूपिस्टिक्स को आप बनाके यह इस तरह की धूपिस्टिक्स को आप बनाके market में एक अच्छे rate को आप सेल कर सकते हैं बहुत ही कम मजड में आपके रिजनस चुरू हो जाता है मैं अगर इसके machine की rate की भी आपको बात करेंगे rate बताएंगे कि किस तरीके से machine का rate है और किस तरीके से यह चलती है आप यह देखें कि इसका प्रिमिक्सिके अन्दर जा रहा है यह प्रिमिक्सिसे इसका सा시죠 फारा काम होता है किस की तरीके सेuds 147 मारा थोल के पूरी की पुरी इस्टिक्षू को हमारे मीडाल रहे है आप यह देखें मेरी ट्रे पूरी की फूरी बढ़ चुकी है और कितने साफ तरीके से फूरी मशीन काम कर दीए घर के एक छोटे से कौनी माथ इसको लगा के आप अपना पुरा-पुरा काम कर सकते हो तो यह सारी चीज़ा आप इस मशीन के दारा कर सकते हों आपको मशीन के दुमा कभी मैंने दिखा रहे हैं तो अगर मै करूं इस मशीन के प्रोडेक्शन की तो एक गिंटे माथ कि कम से कम साथ से आठ जार इस्टिक निकाल देती है मैंने बहुत ही कम टाइम इसमें के वाल मैंने आधा के जी प्रीमिच जागा था आधा आधे के गरी सारी और कितनी सुंदर सुंदर हमारी इस्टिक है ते तयार करदाएं सुखाने के बाद इसको पिर से आप उसमें लगा सकते हैं अभी हमारा प्रिमिक्स खत्म हो गया तो परफ्यूम कर दिया जाता है परफ्यूम से फिर इसके बाद आप इसमें परफ्यूम जैसे ही डालते हैं परफ्यूम डालने के बात फिर इनको पाउच में पैक करके अच्छे रेट में आप आगे बेश सकते हैं कम मजट का सबसे बहतरीन काम है यह जैसी हमारी ट्रे भर जाती है इसके बाद इस तरीके से ट्रे को उठा लिया जाता आप देखें यह ट्रे मैंने उठा लिए ट्रे उठा के हम कहीं भी खाली कर सकते हैं फिर सकते हैं तो यह आप देखें कि इसमें कोई ज्यादा स्पेस की भी जर्वत नहीं है घर के छोटे से कौने में आप इसको शुरू कर सकते हो और अगर मैं इसमें बात करूं लाइट की तो एक घर के सिंगल फेस लाइट में इसका यूज होता है सिंगल फेस लाइट साफ इसको चला सकते हो और मैं अगर मशीन के रेट की बात करूं तो दोस्तों मात्र अंसर डेयार पर मैं आपको यह पूरा का पूरा सेटप मिल जाता है मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से यहां पर काम होता है और क्या क्या चीज़े इसमें बनती है यह सारा का सारा आप देखें यह हमारी मशीन का पीठे का उटर है और इस तरीके से आप देखें हमारे पाप बॉक्स आते हैं जिसमें आप रोज, मोगरा, गुलाब, हर तरह के आप इनको बना सकते हैं मैं आपको इन पहुचु में आपको पैक करके फिर आप इन बेजभी सकते हैं और अगर मैं इसकी पॉलेटीन वाली पन्ची की बात करो तो मार्केट में वोगी एवेलेबल रहती है वो आपको आपको अमारे पास मिल जाएगी इसका सारा का सारा रोव मटियल हमारे पास मिल जाएगा यह इस तरह के लंबे-लंबे पैूच आप ले सक आप इनको पैक करके मार्केट में अच्छा रेट आप ले सकते हैं तो कम मजट के अगर बात करो तो कम मजट का सबसे बहतरी निश्टाइम का बिजनस है आप इसको कहीं पर भी आप इस काम को सुरू कर सकते हैं